हे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का खिरकी टॉक शो के एक और नए धमाकेदार एपिसोड में दोस्तों आज की वीडियो को डेडिकेट किया है अभी शर्मा ने जो नहोंने बोला था भाई Most Expensive Indian Capped Player के उपर एक वीडियो बनाई है तो चली दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं So guys इस लिस्ट में जो दसमा खिलाडी रखा है मैंने उसका नाब है दोस्तों आर अश्विन दोस्तों इस खिलाडी को इस लिस्ट में रखने की दो सबसे बड़ी बज़ा है पहले दोस्तों इनकी बॉलिंग ओफ क्वालिटी दोस्तों इतनी अच्छी क्वालिटी के गेंदबाज है आर अश्विन कि दोस्तों कई सारी टीमें इन पर बिड़ कर सकती है जहांपर दोस्तों एक प्रॉपर चार ओवर का बैंक है एक खिलाडी अब दोस्तों चलते हैं नोमे खिलाडी की तरब और दोस्तों इस खिलाडी का नाम है शार्दुल ठाकुर अब दोस्तों शार्दुल ठाकुर की जो पफोर्मेंस है वो आप ने देखी ही होगी चाहें वो फिर दोस्तो वो test cricket हो, चाहें ODI हो, चाहें फिर T20 cricket क्यों ना हो हर एक format में दोस्तो काफी अच्छी balling करते हैं और 7 के साथ बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं आप कह सकते हैं, balling all-rounder का proper विकल्प बन सकते हैं चाहें चाहें अब आप करते हैं, अब बात करते हैं आठ में खिलाडी की और दोस्तो उस खिलाडी का नाम है राहुल चाहर दोस्तो राहुल चाहर अभी वुमड़ इनकी टीम के साथ थे और काफी अच्छा performance करते आ रहे थे पिछल 2-3 साल से इनका reward मिला है दोस्तों इनको T20 विश्व कप की टीम में भी शामिल किया गया अला कि match कम खेल के पाए जितने भी खेले थो कमाल की balling इन्होंने करके दिखाई है फायदा होगा auction में जहां पर दोस्तों इनको 7-8 करोड रुपे भी मिल सकते हैं इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम साथ में खिलाडी की और दोस्तों साथ में खिलाडी का नाम है हर्शल पटेल दोस्तों हर्शल पटेल को इस लिस्ट मिलाता है उनका previous year का IPL का form जहां पर दोस्तों उन्होंने एक ही सीजन में 30 से उपर विकेट ले थी और पहले ऐसे इंडियन बॉलर बन गए थे जिनकी दोस्तों 30 से उपर विकेट हो एक IPL सीजन में इसके बाद दोस्तों कई सारे लोगोंने कहा कि अभी इंडिया टीम के लिए तयार नहीं है और हो सकता है इंडिया टीम के लिए अच्छा perform ना करें लग इनका काफी ज़्यादा साथ दे रहा है पर दोस्तों इन्होंने उस बात को भी wrong साबित किया जहां पर दोस्तों इन्हों इंडिया टीम की जर्सी भी पहनी और उस मैच में भी काफी अच्छी performance हमें करके दिखाई दोस्तों मान के चलिए साथ से साथ से साथ आठ करोड रुपे भी इस खलाडी को बिल सकते हैं इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम छटे कलाडी की और दोस्तों छटे कलाडी का नाम है शिखरदवन दोस्तों शिखरदवन डैली कैपिटल्स की टीम से रिलीज हुए थे लेकिन डैली कैपिटल्स की सकस का एक बहुत बड़ा रास थी दोस्तों कई सारी टीम है जो ओपनर को डूनेगी वो कई सारी टीम है इस खलाडी को टार्गेट कर सकती है जहांपर दोस्तो पंजाब किंग्स और जैली केपिटल्स की टीम सबसे आगे रहेंगी इन पर बिटर लगाने के लिए हाला कि दोस्तो हो सकता है ड्राफ्ट के जरीय भी पिक हो जाए तो काफी अच्छी अमाउंट मिल सकती है दोस्तो मान के चलिए आप 10 करोड तो इनको मिलने ही मिलने है इसके बाद दोस्तो बात करते हैं पांच में खिलाडी की और दोस्तो पांच में खिलाडी का नाम है यूच्वेंदर चहल दोसो यूजवेंदर चहल की जो performance है वो आप इनके आकड़ों से भी नहीं आख सकते क्यों? क्योंकि दोसो जहां पर यूजवेंदर चहल आप तक खिल सेते वहां balling करना spinner के लिए काफी ज़ादा difficult हो जाता था काफी छोटा सा मैदान है RCB का वहां पर दोसो इनोंने balling करके सबसे ज़्यादा विकेट लिए है RCB के लिए और दोसो यही नहीं साड़े साथ से कम का एकनौ में भी रखा है इस खिलाडी का यूजवेंदर चहल का दोसो फाइदा इनको auction में जरूर होगा वह सकता है draft के जरीए है अगर दोसो ड्राफ्ट के जरीए गए तो इसको 11-12 करोड रुपे भी मिल जाएंगे इसके बाद दोसो बात करते हम चौते खिलाडी की और चौते खिलाडी का नाम है दोसो श्रयाश आयर अग दोसो श्रयाश आयर को इस लिस्ट में रखने का main reason है उनकी कैपेंसी का विकल दोसो इस सीजन को छोड़के पिछले दो सीजन से डेली कैपिटल्स की कपतानी करते हुए आ रहे थे श्रयाश आयर एक बार quarter final तक लेके गए अपनी टिम को एक बार final तक लेके गए तो काफी सारी टिम जिनको कैपेंसी की जरुवत है और हाला कि कई सारी टिमों कैपेंसी की जरुवत सच में है तो कई सारी टिम इनको पिक कर सकती है इनको बिड कर सकती है और draft वाली टिम भी इनको as a captaincy के व अब दोस्तों कुछ लोग कहेंगे कि हार्दिक पांडया अपनी प्राइम फॉर्म में नहीं है और हो सकता है इन पर इरतनी ज्यादा बेट ना लगे बड़ दोस्तों मैं आपको बता दू कि जो यह आक्शन होने वाला इसके बाद पाद 4-5 साल तक कोई आक्शन नहीं होगा और दोस्तों कोई ऐसी टेम नहीं होगी जो की 200 हार्दिक पाण्या को आक्शन में उतार दे और दूसरा रिज़न यह है दोस्तों की फॉर्म इस टेमप्रिरी बड़ क्लासे पर मैंने यह दोस्तों क्लास वाला प्लेयर है और आपको IPL में आज नहीं तो कल अच्छी performance करके जरूर से ही दिखाएगा मेरा मानना है कि ड्राफ में भिक हो जाएंगे और साड़े बारा करोड या फिर ग्यारा करोड इनको आराम से मिल जाएंगे इसके बात बात करते हैं हम दूसरे खिलाडी की जिसका नाम है इशान किशन इशान किशन एक तो विकेट कीपर बैट्समेन है इनको यही मिल जाता है कि विकेट कीपर बैट्समेन की भरमार काफी कम होने वाली है और कई सारी टीमें विकेट कीपर बैट्समेन को टार्गेट करेंगे जहांपर अगर वो विक्ट कीपर बैट्समेन ओपनर हो तो काफी अच्छी बात हो सकती है जहांपर अब इन पर काई सारी टीम है आप कह सकते हैं दस की 10 टीम है बिट कर सकती है और यह खिलाड़ी आप मान सकते हो 14 से 15 करोड में भी बिख सकता है इसके बाद दोसो पहले खिलाडी के बारे हम बात कर लेते हैं जिसका नाम है दोसो केल राहुल कमाल लाजवाब राहुल अगर दोसो आक्षण में आयाते हैं IPL का अब तक का रिकॉर्ड तूट जाएगा और आप मान सकते हो कि अब तक के सबसे महंगे खिलाडी बन जाएंगे केल राहुल अगर आक्षण में आगे तो हाला कि दोस्तो दो नई टीम इनको बिल्कुल भी आक्षण में जाने नहीं देना चाहेंगी और चाहेंगे कि इनको पहले सी ड्राफ्ट में पिक कर लिया जाए भले ही 15 से 16 करोड इनको क्यों न मिल जाएं दोस्तो अगर यह आक्षण मा आगे फिर तो दोस्तो 17 क्या इन पर 20 करोड भी आराम से लग सकते हैं दोस्तो यह थे वो 10 खिलाडी, 10 इंडियन कैप्ड खिलाडी जो इस आई पिल आक्षण में काफी ज़्यादा महेंगे जाएंगे दोस्तो आपके हसाब से ऐसा कोई खिलाडी रहतो नहीं गया जो इस लिस्ट में ना आ पाया हो प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताएगा और तोसे यही था आज की वीडियो में आम मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नई टोपिक के साथ जब तक के लिए धन्यवाद जाने से पहले मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश होगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे और अगर बैल आइकन को नहीं दबाया है तो बैल आइकन को भी दबा दीजे ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले और सबसे तेज